हेलो प्यारे बच्चों कैसी हैं आप प्यारे बच्चों आज हम आपकी क्लास का smile 3.0 का homework करेंगे homework है बच्चों हमारा English पर छलिए बच्चों यहाँ पर हमें कुछ pictures भी दे रखी हैं उनके names भी दे रखी है look at the pictures and write their name first letter of the name is given as you तो नीचे बच्चो first letter दे रखा है इनके name का picture दे रखे है तो इनको हमें पहचानना भी है साथ में इनका name लिखने है उपर से search करके तो बच्चो सबसे पहले picture है देखिए first letter दे रखा है B, B मतलब ये picture किसकी है बीटल की तो बीटल कहा है ये spelling आपको यहां लिखनी है बीटल की ठीक है इसको यहां से यहां लिखने है बीटल की spelling आते है B, W, T, L, E, बीटल अगली है बच्चो देखो यहां भी B letter दे रखा है यह है butterfly B, U, W, T, E, R, butter, F, L, Y, fly तो यह है butterfly तो आपको यहां इसका नाम लिखने है next है बच्चो snake, snake होता है samp, S, N, A, K, E, snake तो देखो इसका first letter दे रखे है तो snake की spelling का आ जाएगी यहां आ जाएगी next है बच्चो fly, fly होता है मक्खी जो आपके घरों में उड़ती है रहती है वो होता है fly, तो fly का है, fly बच्चो यह रहा तो आपको यहां इसका नेम लिखने है next है बच्चो grass ओपर, तो grass ओपर की spelling होते है g से शुरू हो रहे है g-r-a-s grass, h-o-p-p-e-r grass ओपर next है बच्चो spider, spider होती है मकडी, s-p-i-d-e-r spider, next है बच्चो mosquito, mosquito होता है मच्छर, तो यहां पर बच्चो आपके शायद M लिखा होगा, M नहीं होगा, यह रोंग है, इधर की spelling इधर लिखी है, इधर की इधर, तो मैंने यहां पर c को cut कर दिया है, और उसके stand पर mosquito लिख दिया है, तो आपगी साही कर लीजिएगा, यह बच्चो आएगा, कोक्रुच, क्योंकि c यहां लिखा हुआ था, और m यहां लिखा हुआ था, तो कोक्रुच की spelling है, c-o-c-k-r-o-c-r-o-a-c-h, कोक्रुच next है बच्चो ant, ant होता है, chinti, ant, ant, तो बच्चो इन्हें आपको वापिस लिखने नाम सबसे पहले है, beetle, b-e-t-e-l-e, beetle, next है snake, s-n-a-k-e, snake, f से शुरू होती है, fly, a से शुरू होती है, ant, g से grass ओपर आ जाएगा, m से mosquito आ जाएगा, s से spider, और b से butterfly, s से cockroach, तो चलिए यहाँ पर हमें home name दे रखी है, home दे रखी है, और animals दे रखी है, यानी animals के home name दे रखी है, हमें match करें हो, तो यह बच्चो stable है, stable किसका house होता है, stable होता है बच्चो गोड़े का house तो देखे बच्चों यहां horse लिखा हुए और यहां पर यह horse का घर है तो आपको इसके साथ मिलाने है horse के साथ तो मैं यहां आपको spelling लिख देती हूँ stable किसका घर होता है horse का h-o-r-s-e horse का pig style होता है pig यानि sewer का घर तो यह pig का house हो गया ठीक है इसको आपको मिलान करना है pig के साथ तो बच्चो अलड़ी मिलान है next बच्चो kennel kennel होता है dog का house तो आपको इस house के साथ क्या करना है यह मिलान करना है dog के साथ next बच्चो forest forest में कौन रहता है यहां पर forest में बहुत सरे animals रहते हैं लेकिन हम यह जो पिक्चर दे रखे हमें उसके साथ बताना है तो deer है deer forest में रहता है deer होता है hiran बच्चो यह है hole hole का मतलब है bill तो hole किस ता घर है snake का घर है मैंने यह hole लिख दिया यह hole यहां आ जाएगा snake house ठीक है तो hole होता है यहां पर है snake का घर तो हमें यहां जो animal दे रखे हमें उनके साथ image करना है चलिए बच्चो next worksheet में कुछ animal दे रखे हैं उनके आपको नाम लिखने है उपर भी दे रखे है fish, cat, cow, monkey, rabbit, lion, hand वह सबसे पहले picture है बच्चो monkey की m-o-n-k-e-y monkey तो आपको यहां लिखने है next है cow cow, cow, cat, cat, cat next है hen hen, hen, rabbit, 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 lion, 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 share यह है fish, much, detecting तो इसी के साथ आपका smile 3.0 अंग, complete होता है वीडियो को like के share कीजिएक और channel को सब्सक्राइब कीजिएक बच्चो और हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन कीजिएगा ताकि आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं क्योंकि आप वीडियो में कमेट नहीं कर पाती हैं तो आप हमारा टेलिग्राम चैनल जोइन कीजिए और आप जो कुछ भी पूछना चाहते हैं वो टेलिग्राम चैनल पर आकर पूछ सकती है और आपको कोई वीडियो चाहिए है आपके क्लास की तो वो भी आप हमसे मान सकती है थैंक यू